क्या आले हैं आप सभी के आपने मंडे में दबा के प्रॉफिट किया होगा आज मार्किट ने आपको मौका दिया था स्पेशली बैंक निफ्टी ने एक सी और पी दोनों की ट्रेड आपको मिली होगी अगर आप ओवर ट्रेड कर रहे हैं वो आपकी खुद की डिसिप्रिन की कमी हैं मार्किट इनफ ऑपर्चुनिटीज दे रहा है ऑप्शन बायर को देखो यार ग्रीड अपना किंट्रोल में रखना है अगर आज मिड कैप की एक्सपाइरी इतनी ज्यादा सूपर हिट नहीं गई हम वोफफुल है टूजडे वले दिन कल हनुमान जी का दिन है यार हनुमान जी हमके साथ जरूर रहें मेरे साथ जरूर रहते हैं हर वक्त रहते हैं और टूजडे को मैंने देखा है maximum profit भगवान की देया से maximum profit मैं पिछले कुछ सालों में टूजडे को ही करता आ रहा हूं ये मेरा track record है जिरोधा का account बताता है धनका account बताता है कल fin fantasy के लिए आ देखो यार जब पांचो दिन expiry है एक दिन expiry अच्छी नहीं जारी मतलब एक indication हो सकता है कि next expiry बहुत अच्छी जाए पांचे के पांचे expiry हिट नहीं हो सकती अगर आज अच्छी नहीं की मैं तो hopeful हूँ कोई बात नहीं मिड का अच्छी expiry नहीं कोई problem नहीं है कल एक अच्छी expiry हम expect करके चल सकते हैं सारी चीज़े बताऊंगा यह करके detail में आप बस comment करके बताना आपको helpful लग रहा है यह सारी details या नहीं लग रही मैं telegram group पे सुबह का plan of action अलरडी discuss कर चुका हूँ दोस्तों telegram group पे अगर अभी तक आप join ने हो हो जाओ मैं सुबह का plan of action telegram पे discuss किया था और अब आपको पता है यार market दिन पर दिन sideways जैसे behave कर दिया ना तो शाम को भी एक session होता है crude oil का क्या आपने telegram group join किया नहीं किया तो कर लो क्योंकि बहुत जल्दी हम crude oil की trading start करने वाले है क्या आपको crude oil के अंदर trade लेने में interest है capital कम चाहिए होती है profit दबागी होता है क्योंकि अच्छे कासे movement हमें crude oil के अंदर भी मिलने वाले है उसकी updates market levels कहां जा सकती है sentiment क्या है वो सारी details में crude oil के अब telegram group पे डालना शुरू कर रहा हूँ दिलसे डेटर का official telegram group जरूर जोइन करना मैंने सुबह यार अलड़ी बोल दिया था almost flat opening हुई थी market के अंदर ये बहुत strong support है 43,449 अगर 43,500 से उपर जाती है market तो हम buying करेंगे इस support से market को reverse रहना था उपर जाने की chance थे और यहाँ पे nifty के अंदर we were not interested भले ही उपर जा रही थी market बढ़ एक channel में बनती ये तो था रात का मतलब ये तो था सुबह का analysis सुबह मैंने approximately ये कितने बढ़ी डाली 946 पर डाली देखते है market में उसके बाद हुआ क्या दोस्तो आपको पता है plan हमारे according काम गया 43449 पर देखो यार क्या हुआ है 43449 से market नहीं बैंक रिफ्टी का चार्ट है market ने हलका सा reversal दिया और जैसे 43500 को break किया हमने एक long की entry बनाई इसके अंदर approximately आपको 200 point easily capture हो गए होंगे मैंने बताया 43700 एक बहुत मेजर resistance है इसको market ने दो बाद टेस्ट किया एक बार यहां पे one एक बार यहां पे two but market इसको breach नहीं कर पाया इसका मतलब समझ आ गया यह जो upside की movement है यह जाता sustain नहीं कर पारी FIIs ने heavy selling शुरू कर दी अब FIIs क्या करते है ध्यान दे समझना यह money control की official website है दोस्तों इसके अंदर FIIs की आज की 20 November की क्या बोल रखी है net selling कर रखी है 645 करोर्स की और DIs ने buy कर रखी है 77 करोर्स हमें DIs को ignore करना है क्योंकि वो long term investment के players होते हैं FIIs intraday cash FNO उसके अंदर ज्यादा trade करते हैं 70th November selling 15 November 16 November सरफ यह 2 दिन थे जब buying हुई थी अदरवाइस पिछले 10 दन का data उठा के देख लेना FIIs ने net selling ही कर रखी है कल भी selling हुई थी मलब last trading session में आज भी selling हुई है उस दिन से मलब side day से जादा selling आज हुई है इसका मतलब यार कहिना कही market में उपर से pressure मनाया जा रहा है market नीचे से support लेके उपर जाना चारी है बड़ उपर से इसको धकेला जा रहा है नीचे की तरफ और वो ही मिला उपर यहां से approximately 200 point की movement उसके बाद market ने यहां से दुबारा 43,500 तक दुबारा 200 point की movement नीचे डाल दी उसके बाद यार आपको पता है एक trend line draw करने के बाद हमें upside की movement मिली बट बहुत slow movement मिली यहां भी आपको profit कमाने का मौका मिला होगा और ultimately market क्या हो गया sideways हो गया तो automatically हमारे लिए क्या क्या levels important बन जाते हैं समझ लो एक तो यह level बहुत important लिए 43,449 कल expectation के market एक gap down दे सकता है देखते है कल क्या होगा बट market एक gap down की scenario में लग रहा है क्योंकि बहुत bullish scenario तो भी market में बनने रहा global queues भी हमें इतना जादा favor नहीं कर रहे एक यहाँ जा closing होई है यह बहुत important level बनने वाला है आपके पास यह बहुत important level है 43,619 क्योंकि आज की जो starting थी वो यह थी और अगर आप VWAP लगा के देखो VWAP के जब भी market आसपास घुमती रहेगी समझ लेना market अप sideways range में जा रही है ठीक है और एक बहुत important area आपके पास यह भी बन गया 43,700 यह बहुत major resistance आपका बनने वाला है और support की अगर मैं बात करूँ तो support एक और यहाँ पे बन गया 43,500 यह चार levels हमें ध्यान रखना है बैंक निफ्टी में अगर हम कल trade ले रहे है क्योंकि बैंक निफ्टी के expiry Wednesday को है कल इसके भी premium आपको सस्ते मिलेंगे फिन निफ्टी के बारे मैं सबसे पहले अगर मैं बात करूँ फिन निफ्टी दोस्तों एक channel में बन था फिन निफ्टी एक channel में बनता जैसे बैंक निफ्टी मूवमेंट करता है वैसे यह फिन निफ्टी भी मूवमेंट करता है बट यह channel का breakout दिया इसने यह देखो यह channel का क्या क्या breakdown दिया है इस level को breakdown दिया बट नीचे यह बहुत strong support है यहाँ पर 19500 का लिख देता हूँ मैं यहाँ पर 19500 का strong support एक फिन निफ्टी लेके बैटा है market उससे नीचे जाने को हो नहीं रहा market ने try करी कितनी बार पहली एक बार try करी फिर दो बार try करी बर दो नो बार big big failure हो गया इसका मतलब 19500 हमारे लिए एक बहुत major support का काम करने वाला है कल के दिन उसके बाद market जब channel से बाहर आते है ना सब अपनी trade बनाते है market देखो channel से बाहर आया market एकदम sellers गुसे seller का asset करते करते market दुबारा channel में फस गया तो उपर से एक range आ रही है 15 minutes का time frame अगर मैं आपको दिखा हूँ यहाँ पे मैं सब हटा देता हूँ 15 minutes का अगर मैं आपको time frame दिखा हूँ market ने दो बार try करा है इस channel को breakout देने की बड़ वो channel को breakout देने पाया दुबारा market जाके channel में फस गया है मैं expect कर रहा हूँ कल या तो sideways market मतलब या तो कल opening हो हमारी फिल्कुल flat यह 9500 एक बहुत major support की तरह काम करने वाला है उपर के level पे 9600 यह important support है और 9650 दोस्तो पिछले expiry में भी यहाँ पे fight हो रही थी इस expiry में भी यह 3 levels बहुत important बन जाते है as far as finnifty is concerned क्या बताया 9500 9500 फिर आपके पास एक और आए यहाँ पे 9600 और एक और 50 points उपर 9650 यह तीनों बहुत important points बन जाते हैं मैं downside की movement में ज़्यादा है interested हूँ upside मुझे अभी लगने रहा market जाएगा कल यह data के साब सर्म trade करने वाले हैं नीचे की movement अगर देखी जाए तो 9450 और उसके नीचे 9350 यहाँ तक market अगर consolidate करके आता है तो definitely हमें put की trade ले सकते हैं इसको break करना चाहिए volume के साथ again market का अंदर एक strong move down move का बन सकता है अब move के अंदर इतने SL नहीं दिख रहे हैं मेरे को बात कर लेते हैं last में nifty 50 की दोस्तो nifty 50 का एक बहुत important channel में nifty 50 से में फस रखा है उपर से एक बहुत major resistance है यह कौन सी है 9850-9800 की बहुत major resistance है और 100-100 point पर जैसे 9750 यह बहुत major resistance है यहाँ से market दुबारा नीचे आया उसके बाद market almost overall पूरा देखा जाया तो market का था पूरा sideways था 15 minutes का time frame लगा रखा है market ने try के इसको breakdown देने का बड़ दोस्तों यहाँ से बहुत sharp buying आ गई यहाँ से क्या आ गया बाइं आ गई तो 9650 का level nifty के लिए बहुत important है 9750 का level resistance है और नीचे का level 9700, 9650 important support का काम करेगा nifty के लिए यह अभी भी range about market है nifty में मैं कर इंटरस्टेट नहीं हूँ सिर्फ एक spirey वाले दिने इसको देखेंगे और 9700 अगें यह strong resistance की तरह काम करने वाला है नीचे के level पे 9600, 9550, 9500, 9450 यह सारे 5050 के points की movement बहुत अच्छा आपको पेज दे सकती है एक नीचे आएगा दुबारा consolidate करके नीचे आएगा तो हम at least कल target लेके चाल सकता है 100 point अगर आपे मिलके nifty के अंदर सुबह सुबह morning में मिल जाए तो इससे विडियो कोई बात नहीं हो सकती कल मैं जादा interested bank nifty और fin nifty के अंदर हूँ कल fin nifty के expiry है देखते है किस तरह roll out play out करेगा आपको hero zero call से फायदा होता है या नहीं होता हर दिन मैं सुबह 9 से 11 लाइव आता हूँ और 2 बज़े से लाइव आता हूँ आपको इस youtube channel पे पहली बार अगर आए हो तो channel को subscribe करो telegram group ज़रूर join करना I am sure आपको help होई होगी काफी इस analysis से जल्दी मिलते है take care कल की live के लिए मैं बहुत interested हूँ कल trading में मज़ा आएगा कल option buy रसली में कमाएगा क्योंकि बहुत ऐसे late होने वाले है market में down move up move data के ओपर depend करेगा बट move जरूर आएगा ठीक है जल्दी मिलते है take care all the best